नमस्कार दोस्तों, बड़ी अपडेट आ चुकी है। जी हां, उत्तर प्रदेश से बड़ी अपडेट है। ये जो आदेश है ये चैनल के माध्यम से आपको पहले दिखाया जा चुका है, लेकिन हम इसके अलावा और बड़े आदेश आपको दिखाने वाले हैं। जी हां, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के आदेश को लेकर, शुरू होने को लेकर, उसके संकेत को लेकर अब यहां पर तरह-तरह के जो नोटिस है वो जारी होने शुरू हो गए हैं। अभी सुबह ही मैंने आपको इस आदेश के बारे में जानकारी दी थी और मैंने आपको बताया था कि अगले वीडियो के माध्यम से हम आपको तुरंत अपडेट देंगे और जिले की अपडेट देंगे कि किस जिले में कितने प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आने वाला है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो आप इस वीडियो को देख पाएंगे, अगले जिले का आदेश देख पा रहे हैं। अगर नहीं किया है तो अभी आप कर लीजिए, बेल का-, बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपको शिक्षक भर्ती से संबंधित छूट ना पाए, क्योंकि उत्तर प्रदेश में 2023 में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन जारी होने जा रहा है। दूसरा आदेश देखिए, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सिद्धार्थनगर से अपडेट आ चुकी है। 11 जनवरी का यह आदेश है, आज का यह आदेश है और तुरंत हम आप तक लेकर आए हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। सटीक जानकारी, सही जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से आपको दी जाती है। प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक भर्ती में कितने रिक्त पद हैं, इसको लेकर जानकारी सिद्धार्थनगर से निकलकर आ चुकी है। जी हां, आप देख सकते हैं कि प्रधानाध्यापक प्राथमिक विद्यालयों में एक हजार इक्यासी पद रिक्त हैं। देखिए, मार्च 2023 तक का यह डेटा है, स्वीकृत पद ये है और कार्यरत पदों की संख्या ये है, तो कुल मिलाकर एक हजार इक्यासी पद रिक्त बताए गए। वहीं पर प्रधानाध्यापक उच्च प्राथमिक विद्यालय में छह सौ तिरपन पद रिक्त यहां पर दिखाए जा रहे हैं। लेकिन जो सबसे जरूरी है वो है उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती। जी हां, सहायक अध्यापकों के पद सबसे ज्यादा तीन हजार छह सौ तिरासी सिद्धार्थनगर में। मैंने आपको सुबह ही बताया था कि अन्य जिलों में तीन तीन चार चार हजार पद रिक्त हैं, ऐसे में एक लाख से ज्यादा पदों पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का डेटा एकत्रित हो रहा है, उसमें पर ही विज्ञापन आएगा। सात हजार पांच सौ सोलह पद स्वीकृत है, जिसमें केवल तीन हजार छह सौ पिचहत्तर, अ, जो शिक्षक है वो कार्यरत हैं और इस हिसाब से तीन हजार छह सौ तिरासी पद सिद्धार्थनगर में रिक्त पड़े हुए हैं। वहीं पर उच्च प्राथमिक में सहायक अध्यापक तेरह सौ चौदह पद रिक्त पड़े हुए हैं। आप देख सकते हैं बेसिक शिक्षा अधिकारी देवेंद्र कुमार पांडे जी का यह आदेश है और आज का ये आदेश है। बड़ी अपडेट है, यहां पर दो जिलों का डेटा अभी तक हम आपको दिखा पाए हैं और इस हिसाब से अगर देखा जाए तो यहां पर आप देखेंगे कि लगभग साढ़े पंद्रह सौ, एक हजार पांच सौ पचास पद यहां पर हैं और तीन हजार छह सौ तिरासी, तो लगभग यहां पर आप देख सकते हैं कि पांच हजार पद तो ऐसे ही यहां पर हो गए केवल दो जिलों में। मैंने आपको बताया था कि एक लाख से ज्यादा पदों पर भर्ती होगी और एक एक करके हर एक जिले का आदेश हम आपको दिखाएंगे, लेकिन उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, कोई भी आदेश आपसे ना छूट पाए, हर एक जिले का आदेश आपको देखने को मिलेगा इस चैनल के माध्यम से।